हेलो बच्चों, welcome on TESLA EDUVENTURES। मैं आज ये वीडियो हिंदी में बना रहा हूँ और ये वीडियो का फोकस मेनली जो इंडिया में एग्ज़ाम होता है JEE MAINS उसके लिए है। और <clears throat> इस आप लोग सभी जानते ही होंगे कि आज यानी 15 दिसंबर को JEE MAINS 2023 का नोटिफिकेशन रिलीज़ हुआ है। और बड़ा सरप्राइजिंग है कि जैसा कि हम लोग अभी जानते हैं कि आज से ऑलमोस्ट 40 डेज़ के अंदर इन लोगों ने JEE MAINS की डेट अनाउंस कर दी कि on twenty fourth and twenty fifth of January 2023 JEE MAINS का पहला अटेम्प्ट होगा। तो ये एक बड़ा शॉकिंग जो अनाउंसमेंट है, ये बहुत ही हार्ट ब्रेकिंग है। अब यहाँ पे इनको मुझे नहीं समझ में आ रहा कि क्या सोच करके इनने ये अनाउंसमेंट किया है, पर यह है कि अब हमें तलवारें नहीं निकालनी, हमें विरोध नहीं करना, हमें इन चीज़ों में इंडल्ज नहीं होना, क्योंकि एनी how हमको ये मान लेना है कि हम जो अग्नि परीक्षा दे रहे थे वो उसमें एक अग्नि परीक्षा और जुड़ गई, तो उसमें हमको, हम, हमारे लिए अच्छा है कि हम और ज़्यादा फोकस्ड और, और ज़्यादा टाइम मैनेजमेंट से चीज़ों को करेंगे। तो हमें अब ये, अब, अब जो लोग कुछ ट्विटर और फेसबुक और इन सब पे पूरा वो चलाएँगे प्रोपेगेंडा की इसका विरोध करो, इसे पोस्टपोन करो, तो मोस्टली इसमें बहुत सारे बच्चे इंडल्ज हो जाएँगे। पर देखिए पोस्टपोन होने का चांसेस तो बहुत कम है, और लेट सपोज कि अगर पोस्टपोन हो भी गया तो हमारे लिए अच्छा रहेगा, पर अगर नहीं हुआ तो हम अपने एक चांस को वेस्ट क्यों करें। तो मैं इस वीडियो में आपको सबसे पहले पूरी जानकारी देता हूँ, और मैं आपको यही कहूँगा सब बच्चों को कि आपको ये सब नहीं सोचना कि हमें ये एग्ज़ाम नहीं देना, या आप पूरा 2-3 दिन 4 दिन इस चीज़ को सोचते हुए निकाल दो कि ये पोस्टपोन्ड होगा या ऐसा कुछ। हमारा कंसर्न ये है ही नहीं, ठीक है। अब हमें करना क्या है कि हमें, मैं आपको स्ट्रैटेजी बताऊंगा Physics में कि आपको किस स्ट्रैटेजी से Physics को इस अटेम्प्ट के लिए तैयार करना है, और आपको इसका प्रेशर बिल्कुल नहीं लेना। <coughs> आपको ये सोचना है ऑब्वियसली कि अगर ये अटेम्प्ट नहीं होता तो लेट सपोज मार्च या अप्रैल में अटेम्प्ट होता, तो वो अटेम्प्ट जो है <coughs> तो वो अटेम्प्ट जो है वो तो हमारा ला-, एक, एकमात्र अटेम्प्ट होता, और वो अभी भी हो रहा है। तो हमको ये कोई इस एक्स्ट्रा अटेम्प्ट का प्रेशर नहीं लेना है। और ये कोई कहीं रूल बुक में ये नहीं लिखा कि इस अटेम्प्ट से पहले हर बच्चे का all over India syllabus complete हो जाना चाहिए या हो जाएगा।
तो ऐसा ज़रूरी नहीं है क्योंकि आप लोग अलग अलग इंस्टीट्यूट्स में पढ़ते हो और आप लोग कई बच्चे खुद भी तैयारी कर रहे हैं। तो क्योंकि अभी तक कोई नोटिफिकेशन नहीं आया था तो हर जगह सिलेबस अपने एक नॉर्मल पेस पे चल रहा था कि we were expecting कि अप्रैल या मार्च में होगा। पर अब एकदम से नोटिफिकेशन रिलीज़ कर देती है एनटीए तो अब हम, हमको आंदोलन नहीं करना है। पर यह है कि हम ये डिसीज़न मैं बिल्कुल सपोर्ट में नहीं हूँ, इनने सही डिसीज़न नहीं लिया है। पर अब हमें जो है शोक ना मना के जितना जल्दी इस चीज़ को एक्सेप्ट करके आगे बढ़ना है और डिसहार्टन नहीं होना है, क्योंकि हमें तो एक चीज़ ये मानना है कि हम कितने पानी में ये चेक करने के लिए हमें ये अटैम्प्ट मिल रहा है। तो हमें अपना शक्ति प्रदर्शन करना है और शक्ति प्रदर्शन उस स्टेट में करना है कि हम अभी पूरा प्रिपेयर्ड नहीं है। तो भी हमें ये पता रहना चाहिए कि हम अनप्रिपेयर्ड सिचुएशंस में भी कैसे हैंडल करते हैं। और अब हमें ये नहीं सोचना कि कोर्स पूरा करना है, कोर्स पूरा करना है। ये सोच अब गलत होगी। अब हमें ये सोचना है कि हमारा जो एग्ज़ाम में स्कोर है वो मैक्सिमाइज कैसे हो। ऑब्वियसली ये नहीं सोच सकते कि हमारा पूरा कोर्स करके हम पूरे में से पूरे लाने की कोशिश करें या मैं हम बोलें कि हमारा एक कंप्लीट सेंस ऑफ प्रिपरेशन वाला अटेम्प्ट होगा ये, तो वो नहीं हो सकता। पर हमें ये सोचना है कि अब डैमेज जो होगा, जो नंबर कटेंगे लैक ऑफ प्रिपरेशन की वजह से, वो कम से कम कटे। तो अब सवाल ये उठता है कि जो बच्चा इलेवेंथ टू ट्वेल्थ मूविंग है उसके लिए इस अटैम्प्ट का कोई सिग्निफिकेंस है नहीं। जो बच्चा ट्वेल्थ देगा बोर्ड्स के साथ, तो हम अगर ये मान के चलें कि उसने ट्वेल्थ में आ, सिर्फ ट्वेल्थ की ही प्रिपरेशन करी और इलेवेंथ में उसने कहीं से अच्छे से प्रिपेयर नहीं किया है कॉम्पिटिटिव लेवल के हिसाब से, तो उस बच्चे को भी ये अटैम्प्ट नॉर्मली देना चाहिए और सिर्फ अपने ट्वेल्थ की नॉलेज के बेसिस पे या जो अपने बेसिक इलेवेंथ की नॉलेज है उसके बेसिस पे इस अटैम्प्ट को निकालने की कोशिश करनी चाहिए। अब जो बच्चा ट्वेल्थ और इलेवेंथ प्रिपेयर कर चुका है तो उसके लिए तो ये बहुत ही सही अटैम्प्ट है, क्योंकि उसका दिसंबर में कोर्स हो चुका होगा ट्वेल्थ का, इलेवेंथ उसने पढ़ ही रखा है। तो जो मैं एक स्ट्रैटेजी बताने वाला हूँ वो उन बच्चों के लिए बहुत यूज़फुल रहेगी, एज वेल एज जो मेनली बच्चा, जो रिपीटर बच्चा है, जो सबसे ज़्यादा टेंशन में आएगा, लीडर या जो रिपीटर या ड्रॉपर कहलाता है अलग अलग जगह पर, तो वो जो बच्चा है वो जो ट्वेल्थ के बाद एक साल ड्रॉप करके प्रिपरेशन करता है, तो उस वो बच्चा टेंशन में है काफ़ी, और वो बच्चे के लिए मैं जो स्ट्रैटेजी बता रहा हूँ उसके लिए भी बहुत यूज़फुल रहेगी। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा एक बार इसको इन्फॉर्मेशन को देख लेते हैं कि जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म के सबमिशन की डेट है वो है open from fifteenth December to twelfth January till nine P M.
और फीस जो है वो एप्लीकेशन फ़ीस पे करने का twelfth January two thousand twenty three last date है। सिटी जो अनाउंस करेंगे वो सेकेंड वीक ऑफ जनवरी में होगा और एडमिट कार्ड वेबसाइट से डाउनलोड किए जा सकते हैं थर्ड वीक ऑफ जनवरी से। एग्जामिनेशन की डेट्स आप देख रहे हैं कि 24, 25, 27, 28, 29, 30, 31। तो मैं तो यही एक छोटी सी बात बोलूँगा कि आप लोग अपना एग्जामिनेशन के डेट जितना एक्सटेंड करवा सको, जितना आगे ले जा सको, इन स्लॉट्स में आप कोशिश करें कि 29, 30 या 31 के स्लॉट्स में आपको मिले। ऑब्वियसली सबको नहीं मिल सकता, पर जितना जल्दी आप एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे तो आपको आपकी प्रेफर्ड डेट्स मिल सकती हैं। <coughs> अब जो क्वेश्चन पेपर है उसका जो आंसर्स डिस्प्ले होगा वो उसका डेट्स अभी फिक्स नहीं है और जो अभी रिजल्ट है उसका भी डेट फिक्स नहीं है। तो ये तो बात हो गई जनवरी के अटेम्प्ट की। अब हम उसी की ही अभी बात करेंगे। पेपर का फॉर्मेट आपको पता ही है कि जो फर्स्ट पेपर होता है वो इंजीनियरिंग वाला होता है, जो ये होता है बी बी टेक के लिए, और पेपर टू होता है बी आर्क और बी प्लानिंग के लिए, आर्किटेक्चर प्लानिंग के लिए। <coughs> तो <clears throat> ये पेपर का फॉर्मेट है। पेपर का शिफ्ट होगा नाइन ए एम टू ट्वेल्व और तीन घंटे का पेपर होगा, और जो बी आर्क बी प्लानिंग का पेपर है वो तीन घंटे तीस मिनट का होगा। अब मैं आपको सबसे पहले हमें क्या करना है, तो हमें सबसे पहले पूरा मोटिवेटेड रहना है। देखो, मोटिवेशन ऐसी चीज़ है लाइफ में कि मोटिवेशन आपको अंदर से मिलना चाहिए, आपको किसी के शब्दों से नहीं मिलना चाहिए। मैं बोल रहा हूँ तो मेरे बोलने से आपको मोटिवेशन नहीं, पर मैं आपको जगा रहा हूँ, आपके अंदर को, आपको अंदर से महसूस करा रहा हूँ कि आप क्या हो। तो आपको अपने लाइफ का सबसे बेस्ट मेहनत करना है एक महीने में, और आपके अंदर जितना दम है ना कि जीने मरने वाली बात हो जाती है ना कि इज्जत पे आ गई, तो उतना दम आपको लगाना है, ठीक है ना। तो आपको हार नहीं माननी किसी भी सूरत में, ना मन से ना और किसी तरीके से। डिप्रेशन या और कोई आसपास हमारे क्या बातें हो रही हैं कि ये पोस्टपोन्ड होगा या नहीं होगा, इन चीज़ों से बिल्कुल दूर रहना है। कोई ऐसी बातें कर रहा है तो हमको उस डिबेट में नहीं जाना, ठीक है ना। ये स्टूपिडिटी है ये बातें अब करना, ठीक है। तो हमको छोटी छोटी बातों से ही मोटिवेशन मिलेगा, और हमारा अभी एक ही मोटिवेशन है कि हमको इस, हमारा टारगेट है कि इस एक महीने फोर्टी डेज में हम कितना मैक्सिमाइज प्रिपरेशन कर सकते हैं।
फिर अपना वक्त बर्बाद नहीं करना है, ये सबसे पहला एक स्टेप रहेगा कि अब वक्त बर्बाद करना बिल्कुल हानिकारक है एक एक मिनट अपने लिए इम्पोर्टेंट है। पर आप ये ना सोचें मन में कि हम कहीं भाग रहे हैं, किसी रेस में भाग रहे हैं। हम कहीं नहीं भाग रहे, बस ये है कि हम अपना वक्त का पूरा यूज़ कर रहे हैं। We are because this time ये जो आपका वक्त है, ये मिलियन डॉलर्स है आगे के लिए, आपके फ्यूचर के लिए। अगर एक एक सेकंड आप गिनोगे ना तो इस वक्त की गई ईमानदारी वाली मेहनत मिलियन डॉलर्स आपको कमा के देगी आगे। तो आपको ये वक्त बर्बाद नहीं करना है बिल्कुल भी, और इस वक्त को आपको इस तरीके से यूटिलाइज करना है कि आप बिल्कुल वेस्ट ना करें समय। अब वेस्ट का मतलब ये नहीं कि खाना ना खाएं और सोए ना। देखिए सात घंटे की नींद तो आपको लेनी है, तभी आपका दिमाग एकदम फ्रेश काम करेगा, और उससे ज़्यादा नहीं लेने। हो सके तो पाँच मिनट मेडिटेट कीजिए, जिससे आपका कंसंट्रेशन और अच्छा होगा। और जो अपना नॉर्मल टीवी तो बिल्कुल देखना ही नहीं है, मोबाइल से दूर रहना है, ठीक है। तो उन सब चीज़ों से दूर रहेंगे तो आपको ऑटोमेटिकली इतना वक्त मिलेगा कि आप उसमें कुछ ना कुछ करने के लिए पढ़ेंगे। तो <coughs> ये हमको वक्त बर्बादी बिल्कुल नहीं करनी है। अब मैं अगर मुद्दे की बात पे आऊँ कि देखिए, सबसे पहले अगर मैं बोलूँ आपको कि JEE MAINS में आपको सबको पता है कि लेवल उस हाई लेवल नहीं आता जितना एडवांस का होता है। और यहाँ पे जैसा आप प्रीवियस कुछ ईयर्स के पेपर को एनालाइज करेंगे Physics में, तो आप देखेंगे कि कुछ टॉपिक्स है, जैसे मैकेनिक्स हो गया। Mechanics is starting from one D motion to rigid body, RBD, rotational motion, and S H M, geometrical optics, modern physics one atoms हो गया, और मॉडर्न Physics टू हो गया न्यूक्लियाई, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स और करंट इलेक्ट्रिसिटी और एरर मेजरमेंट्स। तो ये जो टॉपिक्स हैं, ये टॉपिक्स हम फोकस करेंगे इस अटेम्प्ट के लिए। और मैं आपको ये गारंटी बोलता हूँ कि Physics के 25 सवालों में से एटलीस्ट 18 सवाल यहाँ से होंगे, इन टॉपिक्स से होंगे, अगर आप एनालिसिस के बेसिस पे मैं कहूँ तो। ऑब्वियसली गारंटी का मतलब वही है। तो <coughs> अब यहाँ पे हमको क्या करना है, कैसे रिवाइज करना है, ठीक है। तो अब दो बातें हैं। सबसे पहले हमारा जो अभी हम कहीं पे पढ़ रहे हैं, लेट सपोज हमारी प्रिपरेशन ऑन गोइंग है, चल रही है, कोचिंग में हम पढ़ रहे हैं, तो वहाँ का सिलेबस अभी नहीं हुआ है, तो वहाँ जो भी चैप्टर चल रहे हैं अगर वो इन टॉपिक्स में से आते हैं तो तो बहुत अच्छी बात है। लेट सपोज कि वो इन टॉपिक्स में से नहीं आ रहे तो आपको सिर्फ ये करना है कि क्लासेस में वो पढ़ना है अच्छे से चैप्टर, बिल्कुल कंसंट्रेशन से उनको समझना है और घर जाके उन्हें रिवाइज करना है। और जो क्लास नोट्स में अगर आपके टीचर्स कुछ क्वेश्चंस करा रहे हैं तो उन्हें एक बार ढंग से देख लेना है। और इस पूरे प्रोसेस में घर जाके आपको एक सब्जेक्ट के अंदर मैक्सिमम मेरे हिसाब से वन आवर लगना चाहिए मैक्सिमम। और in fact you should try to finish it in forty minutes और फोर्टी फाइव मिनट्स। अब क्योंकि एक एक अपने पास पल कीमती है तो विदाउट वेस्टिंग टाइम हम तीनों सब्जेक्ट में फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव मिनट्स दे करके रिवाइज कर लें घर जाके, ठीक है। <clears throat> उसके बाद मेरी तरफ से ये strategy है कि आपको मैकेनिक्स को तीन दिन में बांटना है, थ्री डेज। तो आपको थ्री डेज में क्या करना है कि जो पहला दिन है, वन फर्स्ट डे, इसमें आपको ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस उठाने मोशन से, जिसके अंदर वन डी, टू डी और सर्कुलर मोशन हो गया, <clears throat> ठीक है, और एन एल एम हो गया। इससे अपने को पच्चीस अच्छे सवाल सिंगल करेक्ट उठाने और उनको अपन को विद इन टाइम लिमिट्स पूरा करना है। एक घंटे मैक्सिमम पचपन मिनट में करने की कोशिश करें और उनको हमको बिना आंसर की देखे टेस्ट की तरह, एग्ज़ाम की तरह देना है। सेकेंड डे में हमें क्या करना है कि सेकेंड डे में हमें पच्चीस सवाल उठाने हैं from remaining topics like friction और W E P, work energy power, ठीक है। और uh, अगर कोई टॉपिक इनमें आप मान लो छूट जाए, एन एल एम उसमें ना आए तो इसमें आप ले लीजिएगा, ठीक है ना। तो ये, और तीसरा अपने को थर्ड डे में क्या करना है, collisions, central mass and R B D, इसके पच्चीस सवाल, जिसमें से आप पच्चीस में से इसके रिजिड बॉडी डायनेमिक्स के बीस सवाल रखिएगा और इसके सिर्फ पाँच रखिएगा। फिर आपको एस एच एम में वन डे देना है सिर्फ, और वही strategy है कि हमें एक दिन में इसके पच्चीस अच्छे सवाल सिंगल करेक्ट, सारे सिंगल करेक्ट क्वेश्चंस लेने हैं। <coughs> तो वो पच्चीस अच्छे सिंगल करेक्ट क्वेश्चंस अपने को एस एच एम के उठाने हैं। फिर ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स में अपने को थ्री डेज देने हैं, ठीक है, इनफैक्ट हम इसे टू डेज़ में भी रैप अप कर सकते हैं। तो टू डेज़ के अंदर हम इसे दो हिस्सों में डिवाइड कर ले, रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन। तो रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन के 25-25 अपन क्वेश्चंस करें एक दिन में। <coughs> फर्स्ट डे में हम रिफ्लेक्शन के ले लें सारे मिरर्स के, <coughs> और उसमें हम <coughs> बेसिक रिफ्रैक्शन भी ले सकते हैं, रिफ्रैक्शन ऑन प्लेन सरफेसेस। और सेकंड डे में हम <coughs> लेंस को ले लें और प्रिज्म को ले लें और रिफ्रैक्शन ऑन स्फेरिकल सरफेस ले लें, टी आई आर ये सब ले लें। तो 25-25 सवाल दो दो दिन, मतलब एक पहले दिन 25 सवाल, दूसरे दिन 25 सवाल <clears throat> ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स में करना है। फिर आपको मॉडर्न Physics वन में वन डे और टू में टू डे, मतलब मॉडर्न Physics टू में सेकंड डे, तो इसमें टोटल मिला के दो दिन लगने चाहिए आपको। <coughs> अगेन <clears throat> इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में आपको, जिसमें मैं ये भी मान के चल रहा हूँ कि दो दिन प्लस वन डे, क्योंकि ये वन डे जो मैंने अलॉट किया है ये अलग से कैपेसिटेंस के लिए किया है, और ये दो दिन जो है वो इलेक्ट्रो के लिए है, <clears throat> जिनमें आपको इलेक्ट्रो में पहले दिन 25 सवाल, अगले दिन 25 सवाल <clears throat> और कैपेसिटेंस में एक दिन में 25 सवाल। करंट इलेक्ट्रिसिटी के लिए मैं बोलूँगा one day is enough, you have to find out some 25 good questions of single correct और उन्हें करना है। और एरर मेजरमेंट एक ऐसा टॉपिक है जो JEE mains में काफ़ी आ रहा है और अच्छे अच्छे क्वेश्चंस इससे आ रहे हैं। तो इसमें दो तीन चीज़ों पे फोकस करना है। इसमें आपको एक दिन देना है और उस एक दिन में आपको वर्नियर कैलिपर और स्क्रू गॉज और एरर, कॉम्बिनेशन ऑफ एरर्स, इस पे ध्यान देना है। अगर आपको थोड़ा सा वक्त मिल जाए तो you should also focus on semiconductors, and उसमें भी आपको सिर्फ डायोड वाला पार्ट और लॉजिक गेट्स और टाइमिंग डायग्राम्स। तो ये हमारे लिए strategy एक मैंने बनाई है। तो ये मैंने आपके लिए थर्टीन डेज़ की strategy बना दी, और एक दिन अगर आप सेमीकंडक्टर को देना चाहो तो वो। अब जो टॉपिक्स मैंने इंक्लूड नहीं किए हैं, जैसे मैग्नेटिज्म हो गया, एसी हो गया, ईएमआई हो गया, तो वेव ऑप्टिक्स हो गया, ग्रेविटेशन, फ्लूइड्स, सरफेस टेंशन, तो इन टॉपिक्स में देखिए मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बिल्कुल हमें नहीं छूने, पर यह है कि हम इन्हें जब हम पढ़े हुए हैं तो एक बार हमने पढ़ लिया है, ठीक है ना। लेट सपोज थर्मो भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो थर्मो हम इसलिए नहीं कह रहे क्योंकि केमिस्ट्री में आप थर्मो को करोगे, हालाँकि Physics का थर्मो एक अलग लेवल पे है, पर हम अभी उस पर फोकस नहीं कर सकते। और शायद हो सकता है कि जिस फेज़ में सिलेबस चलते हैं इस वक्त पे इंस्टीट्यूट्स में, तो थर्मो शायद कवर अप ना भी हुआ हो। तो we should not think more about thermo because हम उसे केमिस्ट्री में हल्का फुल्का मैनेज तो कर ही सकते हैं। तो ये ऑल्दो थर्मो भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो अगर आप चाहें और अगर आपका ने पढ़ लिया है तो आप दो दिन थर्मो में भी दे सकते हैं, जिसमें से एक दिन में आप हीट ट्रांसफ़र और हीट ट्रांसफ़र में भी मेजरली कंडक्शन और रेडिएशन पे फोकस कीजिएगा, और उसमें आप कैलोरीमेट्री, हीट ट्रांसफ़र, कैलोरीमेट्री और थर्मल एक्सपेंशन एक दिन में पच्चीस सवाल का टेस्ट बना लीजिएगा। और जो है दूसरा आप के टी जी थर्मोडायनेमिक्स का पच्चीस सवालों का एक टेस्ट बना लीजिएगा। अब ये सवाल आपके मन में आ रहा होगा कि ये आपने कह तो दिया सर कि पच्चीस सवाल कर लो आप टॉपिक वाइज, पर हम करें कहाँ से? तो बच्चों इसका सोर्स सबसे बढ़िया मैं आपको कहूँगा कि जो आपको इंस्टीट्यूट में मटेरियल मिलता है उसमें जो सिंगल करेक्ट होते हैं, जो प्रीवियसली JEE MAINS में पूछे जा चुके हैं, टॉपिक वाइज शीट्स दे रखी है, वो आप कर लें तो बहुत ही बढ़िया रहेगा। जो रिसेंटली JEE MAINS में पूछे जा चुके हैं, जैसे JEE MAINS 2021, 20, 19, 18, 16, 17, 15, तो ये वाले क्वेश्चंस आप कर लेंगे अगर इन ये जो 25 सवाल मैं बता रहा हूँ वहाँ से उठाएं तो बहुत ही अच्छा रहेगा और आपका एक सेंस ऑफ कंप्लीट प्रिपरेशन आपको फीलिंग आ जाएगी। और वाकई में इससे अच्छी प्रिपरेशन JEE MAINS के इस अटेम्प्ट के लिए नहीं हो सकती। तो ऐसी ही आप एक माइक्रो स्ट्रेटजी केमिस्ट्री और मैथ्स के लिए बनाएं, अपने टीचर से डिस्कस करके कि क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। और देखिए डीमोटिवेट होने के लिए बहुत सारे बच्चे हैं जो हो सकता है अभी भी डीमोटिवेट हों, पर मैं तो यही कहूँगा कि डीमोटिवेशन या मोटिवेशन इन फीलिंग्स का भी वक्त ही नहीं है। अभी वक्त है बस दिमाग चलाने का, क्योंकि हम को हा, हम हारेंगे नहीं, हमें हारना नहीं है, हमें थकना नहीं है, हमें डरना नहीं है, हमें कोई चिंता नहीं करनी। अब हमें सिर्फ ये करना है कि एक्सीलेंस को चेज करना है। हम ठीक है, हमें कोई ये किसी को कुछ प्रूफ नहीं करना, हमें अपने आप की नॉलेज बढ़ानी है, स्किल्स बढ़ानी है, एक्सीलेंस बढ़ाना है और हमारे दिमाग को शार्प बनाना है। और वो तभी होगा जब आपके अंदर से सारे डर आप निकाल दोगे।
क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ख़राब आएंगे तो हमारा वो वैसे भी आपको पता है कि बेस्ट स्कोर गिना जाता है। तो लेट सपोज ना कि अगर ये अटेम्प्ट हुआ ही नहीं होता तो हमारा ज़ीरो ही था ना स्कोर, फिर हमारे पास तो एक ही अटेम्प्ट था। तो ये तो हो रहा है तो हम कुछ ना कुछ तो कर ही सकते हैं ना इसके अंदर, ये वाली बात है। तो आपको इसमें अच्छी चीज़ें हैं और अच्छी चीज़ें देखनी है। हमेशा टफ चीज़ें लाइफ में आएंगी तो आप के लिए अच्छा हो रहा है। तो बच्चों मैं यही बोलूँगा, आप बिल्कुल हौसला रखें और छप्पन इंच का सीना रख के अपना ये अटेम्प्ट देने जाएं और उसके लिए पूरी तैयारी करें। हवा में नहीं रहना है हमको, और अब वक्त की कीमत समझनी है। तो यही बोलूँगा बच्चों, और आगे मैं कोशिश और करूँगा अपने वीडियोस की फ्रीक्वेंसी बढ़ाने की। तो आपको मैं बेस्ट ऑफ लक बोलता हूँ, और जितना जल्दी आप फॉर्म भरेंगे उतना जल्दी आपको अपना प्रेफर्ड डेट मिलेगी। तो इसके साथ वीडियो समाप्त करता हूँ। धन्यवाद, बाय बाय।